मंदिर को दान किये जा रहे ये बाल बहुत कीमती हैं पता नहीं इनका क्या होगा बस ये मंदिर को तौफा है आईए बॉक्स में रखिये दान के इन बालों से कई कंपनिया करोडों का मुनाफ़ा कमा रही है पर क्या यहां आने वाले लोगों को पता है कि उनके बाल बेचे जाते हैं? दक्षिन भारत में कई मंदिरों में महिलाओं के मुंडन की परमपरा है लेकिन मंदिर ऐसे बालों को कुछ फैक्टरियों को गोपनिया तरीके से बेचते हैं उनकी कीमत इस बात पर निर्भर करती है कि बाल कितने लंबे हैं बेहद लंबे बाल 27,000 रुपे प्रती किलो तक बिखते हैं इस ट्रक में 127 किलो बाल लदे हैं यानि ये लाखों का माल है और मंदिर से ये बाल यहां इस फैक्टरियों में पहुँचते हैं पहुँचने पर सबसे पहले इन बालों को सुलजाया जाता है यहां पर मंदिर से बाल आते हैं इस तरह के हर गुच्छा उलजा होता है पहले उन्हें सुलजा करके और उसके बाद फिर इस तरह से बांधा जाता है इन बालों को अच्छी तरह से धोया जाता है और उसके बाद इन्हें सुखाते हैं इन्हें बाद में रंग करके 55 से ज़्यादा देशों में निर्यात किया जाता है राज हेर इंटरनेशनल का साला नाटा नोवर 55 करोड रुपे है यानि किसी की शद्धा किसी के लिए करोडों की कमाई का जरिया है मंदिरों को महिलाओं के ये बाल मुफ्ट में मिलते हैं इससे मिले पैसे को मंदिर वाले लोगों की भलाई पर लगाते हैं गरीबों को खाना खिलाते हैं, इनुवर्स्टी और अस्पताल चलाते हैं हम इने खरीदते हैं, ये अच्छा है ना कि हम कचरे को डॉलरों में तबदील कर रहे हैं सोचिये इनका बाजार ना हो तो मंदिरों को इन्हें नस्ट ही करना पड़ेगा और भारत के मंदिरों से ये बाल अच्छी तरह पैक होकर फ्रांस जैसे देशों में पहुँच रहे हैं यहां पैरिस में खेर एक्स्टेंशन या फिर विग बनाने में इन्हें इस्तेमाल किया जाता है ये बाल भारत से आए हैं ये आज की तारीख में सबसे अच्छी क्वालिटी के बाल है एक हजार यूरो यानि असी हजार रुपे में ये महीला ये बाल लगवा कर खुश है भारती महीलाओं के बाल सबसे सुन्दर होते हैं इस तरह अब मुझ में भी थोड़ी भारती ता आ गई है